पिरामिट के कुछ अंसुलजे रहश है पिरामिट के बारे में तो आप सभी ने सुना ही होगा क्योंकि बच्पन से हम धर्ती के साथ अजूबों के बारे में सुनते और पढ़ते आ रहे हैं और गिजा के महान पिरामिट साथ अजूबों में से एक है लेकिन क्या आपके दिमाग में कभी ये बात आई, कभी ये सोचा है आपने की हजारों साल पहले इतनी बारीकी से इन पिरैमिड को बनाया कैसे गया होगा क्योंकि उस समय तो टेकनलोजी बिल्कुल ना के बराबर थी पिरैमिड के बारे में कुछ ऐसे रोचक बाते हैं, मैं आज आपके सामने रखने वाला हूँ जिसे जानने के बाद आप भी एक बार ही सही लेकिन सोचने के लिए मजबूर हो जाएंगे कहा जाता है इन पिरैमिड को बनाया गया था राजा महराजाओं के शब को सुरक्षित रखने के लिए मतलब ममी बना कर रखने के लिए लेकिन आज तक किसी भी पिरैमिड में कोई भी ममी नहीं मिला बैग्यानिकों के अनुसार इन पिरामिडों के नीचे बहुत से ऐसे गुप्त कमरें और रास्ते हो सकते हैं जिनके बारे में अभी भी हमारे पास कोई जानकारी नहीं है तो ऐसा भी हो सकता है अगर ममी को सुरक्षित रखने के लिए इन पिरामिडों को बनाया गया है तो कहीं ना कहीं वो सभी ममी अभी तक सुरक्षित होगी क्योंकि अगर किसी के हाथ लग जाए तो वह ममी सुरक्षित कैसा वैसे तो मिष्र में 138 पिरामिड है पर इसमें सबसे परसित घिजा का पिरामिड है इसे ग्रेट घिजा पिरामिड भी कहा जाता है घिजा के ग्रेट पिरामिड के उचाई 450 फिट है 43 सदियों तक ये दुनिया की सबसे उची समरक्षना थी लेकिन 19 सदी में इसका एक रिकार्ड टूट गया और इस पिरामिड को नीचे का भाग वो 13 एकरण में फैला हुआ है जो लगबग 16 फुटबॉल के मैदान जितना बड़ा है इस पिरामिड को 25 लाख चुना पत्थरों से बनाया गया था और हर एक पत्थर का वजन 2 टन से लेकर 30 टन का था और इस भब पिरामिड को बनाने के लिए 23 साल का वक्त लगा था लेकिन बात फिर से गूम कर वहीं पर आ चाती है कि आखिर उस समय में बिना किसी टेकनलोजी के ऐसे भब पिरामिड को कैसे बनाया गया होगा क्योंकि इंजीनियर्स भी मानते हैं आज के जमाने में इतने एडवाउंस टेकनलोजी के होते हुए बिलकुल भी ऐसा पिरामिड बनाना मुम्किन नहीं है पिरामिड का रहा से तो और भी बढ़ने लगा जब ये सिर्फ गिजा में ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में पाया जाने लगा गिजा से कहीं छोटे पिरामिड सूडान में मिले जिनकी संख्या 225 है और ऐसे ही साउथ अमेरिका चीन इटली इंडोनेशिया में बहुत से जगा पर मिलने लगा गौर करने वाली बात तो ये है उस समय तो इंटरनेट नाम की कोई चीज भी नहीं थी नहीं संचार का कोई माध्यम होता था बलकि उस समय तो एक देश मे एक देशे दूसरे देश जाने के लिए या फिर कोई संदेशा पहुचाने के लिए बहुती दिक्कत होती होगी तो फिर कैसे बिना किसी संचार माध्यम के बिना कुछ देखे एक ही समय में धर्ती के अलग-अलग जगे पर काफी हद तक एक जैसे दिखने वाले pyramids को कैसे बनाया गया होगा सच में सोचने वाली बात है दा ग्रेट पिरामिड को बनाने के लिए पचीस लाख अलग-अलग आकार के चूना पत्थरों का उपयोग किया गया था और हर एक पत्थर का वजन दो टन से लेकर तीस टन तक का था जिससे कब किसी भी स्ट्रक्चर का निर्मार करना मुश्किल था लेकिन इसके बावजूद मिश्रवासियों ने इस पिरामिड को इतनी बारीकी से बनाया कि उन पत्थरों के बीच में से एक सुई भी नहीं गुसाई जा सकती है पिरामिड में न्यू के चारों कोनों के पत्थरों में बॉल और सौकेट बनाये गए हैं ताकि उस्मा से होने वाले परसार और भूकंप से ये सुरक्षित रहें विशशग्यों का मानना तो ये भी है कि मिश्रवासियों को सुक्ष मगडितिये और खगोलिये ज्यान की भी जानकारी रहा होगा क्योंकि पिरैमिड इस तरह बनाया गया कि वो 500 डिगरी के साथ उत्तर दिशा को अंकित करता है जो कि बिल्कुल सटीक है ग्रेट पिरैमिड में पत्थरों का परियोग इस प्रकार किया गया है कि इसके बीतर का तापमान हमेशा धर्ती के आउस्तन तापमान 20 डिगरी सेल्सियस के बराबर रहता है यदि इस पिरैमिड के पत्थरों और 30 सेंटीमीटर के मोटे टिकुडों में काट दिया जाया तो इनसे फ्रांस के चारों और एक मीटर उची दीवार बनाई जा सकती है बैज्ञानिकों द्वारा ये प्रमाडित हो गया है कि पिरैमिड के अंदर बिलक्षण किस्म की उर्जा तरंगे लगातार काम करती रहती है जो सजीव और निर्जीव दोनों प्रकार के बस्टू पर प्रभाव डालती है बैज्ञानिक इसे पिरैमिड पावर कहते हैं इन पिरैमिड को बनाने की तकनीक के बारे में अब भी कुछ भी पता नहीं चला है बैज्ञानिक कई सालों से इस बात को जानने में लगे हैं लेकिन कोई सफलता नहीं मिली है आशा करता हूँ आप लोग को इस पिरेमिट के बारे में सब बाते जानकर अच्छा लगाओगा और अगर पसंद आए तो हमारी इस वीडियो को अपने दोस्तों में जरूर सेयर करें धन्यबाद